नमस्कार आप देख रहे हैं नितनव नीता और मैं गोविंद कुमार अभी हम ताजपूर बक्तियारपूर जो गंगा के उपर से पूल बन रहा था उसी पूल पे खरे हैं आप देख सकते हमारे आगे यह पूल निर्माना धीन है 2011 से यह पूल बनना शुरू हुआ था 2016 तक यह पूल बनना खत्म हो जाना चाहिए था तब तक इसका उदगाटन भगेरा भी हो जाना चाहिए था लेकिन अभी तक आप देख रहे हैं 2026 भी आ गया है अभी तक यह पूल जो है बनकर तयार नहीं हुआ है आप देख सकते हैं हमारे पीछे विज्वल में कि कई सारा जो है लोहा यह सर रहा है आप देख रहे होंगे यह सभी रखे रखे यह जो कहें यह सर रहा है और हमारे पीछे जो पूल का कारी हो रहा इसको फिर से सुरू करने की बात सामने आ रही है जिसको लेकर यहां के जो ग्रामीन है उन्होंने आज धरना दिया था और उन्होंने अपनी मांग को रखा था उनका कहना है कि वो जो जमीन जिनका जा रहा है जो किसान है उन्हें मुआबजा आबासिय के तोर पर मिलनी चाहिए लेकिन उन्हें मुआबजा जो खेत में जो होता किसान का खेती वाली ज साथ बात्चित किया किसानों को एक सप्ता का मौका दिया गया कि एक सप्ता में हम आपकी बीट को आगे वर्यपदाधिकारी तक र combines इसके लिए उन्होंने क्या कुछ बताया क्या लगठाई में नहीं थार्णा देने से जो प्रमुक साथ प्रमू got तो इस से कहां यह बेवसाइक भूमी है हम लोग का यही रोजी रोटी है अब यहां पर हम लोग को यह जो बाहरी कंपनी को ला के दोहन कराया जा रहा है यहां पर टॉल लगा के यह 20 साल तक सूली करेगा हम लोग भी से पार करेंगे तो टॉल देना होगा और इसके लिए 30 कर और 25 करोर का बजेट किसानों के लिए नहीं है तो इहां क्या बोलता हमारे जितने पदाधिकारी हैं वो टीएर पी लेने के चक्कर में बढ़िये पदाधिकारी तक या सरकार तक बाद को नहीं पहुंचा रहे हैं तो अब हम लोग के पीट के अगर रोड़ बनाना है वाके पुलिस आए बनाए हम लोग काम नहीं होते हैं तो क्या आगे आप लोग का क्या परकिरिया होगा सब्सक्राइब पुलिस आती है काम सुरू करेंगे काम सुरू करेंगे तो किसी का घर को रौंद के काम सुरू कीजिएगा सरकार पूल पहले भी चर्चा में था काफी बिलंब से कारी करने को लेगा पूल उस कमपनी नव जुगा कमपनी को कमाने का जरिया हो गया है यह 2001 से PPP मोड पर बना रही थी जिसमें सारा पैसा इसको लगाना था बिहार सरकार इसके उपर अहसान करके 1100 करोर दे दिया और उसके बाद किसानों को 30 करोर उपईया नहीं दे रहा है इसको मुआब्या तो उचित नहीं दे रहा है ठीक है सरकार नहीं दे रहा ही तो business road के माध्यम से करेंगे यह तो अपना काम निकालने के लिए दे दें यह तो खुच चाता है रोड कंपनी की लेट हो कि हमको deviation variation सरकार देती रहें सरकार का दोहन करते रहें और इस बात को पना अधिकारी सरकार सब से मिल चुके हैं सब आके यही बोलते हैं कि ने आपकी मांग जायज है लेकिन पैसा दिलाने के लिए कोई तयार नहीं है अब मांग जायज है ट्रिबनल में केस कर दीजिए हाई कोट चल जाए यह सब कहके और काम को सुरू कराने के लिए तबाव बनाते हैं केस करने की ध तुम्हाबजा के लिए हमारों के लिए हम सरकार के ब्रहोद में नहीं है अपनी हग और किर्शी छेत के अधर पर एक लाख रूपई यह दिया गया आप तो देख सकते हैं कि आधार जमीन का इस्तिती घर बनाने का कितना लोगों को सरकार हें तो आप घंच्ना को 3ully का रॉज है कि काम जवरदस्ती करेंगे काम जवरदस्ती करेंगें कि अप्राज की सोर्सिंग हुए अच्मलगोला पर मुखरति कि धरना अप लोग दिये हुए हैं क्या मांग देखें लोग का किसानों का जो मांग है कि 2015 में वाट हुआ है जमीन कि 2015 में दिगरन हुआ था किसी भूमी के नाम पर बाद में दियम साहिब ने उसको आवासिय कर दिया कि अधिकारी बढ़ जो है वो सरकार से कोमुनिकेशन में कहीं न कहीं फेल है चुकि यह जमीन जा रहा है इसका बढ़तावान मुह लह दस लाकों भी है और 96,000 प्याके हिसाब से इनको मुक्तान करने कहीं से उस्चित नहीं है और हम लोग बात करेंगे बिनी सम्मत बात होनी चाहिए अगर किसानों के समस्या के समधान तक हम लोग संगर सरत रहें तो भागये मंत्री से बात करेंगे वाजी इस सचीव से बात करेंगे जी सश्त सटेंदर बहादूर 82 मांगा कवंधन पार देना सब्सक्राइब क्या सरत अपलोग धरना पर बैट गया है क्या मांग है देखिए इसका मांग कुछ जादा नहीं है 2011 में जमीन अधिगरन हुआ एक गारा में अधिगरन हुआ तो इसको एगरी कल्टल करके किया एगरी कल्टल में पेट्रोल पंप भी एगरी कल्ट्रे किया है आज तक एगरी कल्ट्रे है चिमनी भठा है यह होटल है यह सब एगरी कल्टल जमीन है सरकार के नजर में हम लोग जब दीम साहब किया प्रोटेस्ट दिये तो 2014 में वह आए और इसको रेशिदेंशियल किये लेकिन कट आफ डेट पेमेंट का रख दिहिन की इनको रेशिदेंशियल 11 सही माना जाए हम लोगों का कहना है कि नहीं आप जिस दिन रेशिदेंशियल किये कम से आप उस डेट में तो दीजे चुकि यह भी रहाँ वाज हो चुका था ठाउबड रेसिडेंशियल वर 15 बढ़ सुक्षाइब टेखनेश यह लेकिन इसकारी की जो उदासिंता है पताधिकारियों का जो अब सरसाही लाल फीता साई है उसका परिणाम है कि किसान आज जमीन पर बैठा हुआ आए देख रहा है कि आपके यहां बैटने से पदाधिकारी पर कुछ परभाव पर रहा है कि नहीं जानते हैं लेकिन हम अपनी जमीन का मुआबजा लेकर रहेंगे इसके लिए हम को करना पर हम करेंगे सतंद्र कुमार की किसान कितने गाउं के किसान इससे प्रभावित हैं जमालपूर के बहादूर पूर है दूसरा जमालपूर है और फिर कल्यानपूर तो यहां जमीन का नेचर एक ही सब जमीन अगल बगल बेहिए और इसका नेचर एक पता नहीं सरकार के नेजर इसमें क्या डिफ्रेंसे जो इसका रेट में बहुत फरक है और हम लोग जो हम 2013 में 14 में वह आती किये हैं इसको एड़ी कल्चर से किये है जह सो रेशिदेंशियल में और हम लोग 2014 का रेट नहीं करके हम लोग कह रहा है कि 2014-15 जिसका रेट 14 से कम है वह भी हम लोगों को मिल जा जो एवाड हुआ उस वक्त से मिलने का प्राफडान है भारत सरकार का जो में सब लोगों को भुग्तान करेंगे इन पता नहीं डिया म साब किस अथी से इसको नहीं कर रहे हैं हम लोग लोग को मरस्यल का पैसा मिलना चाहिए किया गया है उसमें भी हम लोग को जो है इहां पर इगंदगी में बैट करके सरकार से जी हुजूरी करना पर रहा है कि हे सरकार हमको आवासिय का पैसा दे दीजिए हम लोग जो है काफी निमला वर्ग है किसान वर्ग माने सबसे निमला वर्ग खेत ले लो और बोले आवेता चार लाठी मार के अभगा दो राइफल अपिस्टॉल देखा करके और किसान के लठीए लठीए रगेद दो हम लोग कर लिए हैं कि हम लोग अपनी जान दे सकते हैं लेकिन जमीन नहीं दे सकते हैं सरकार को जो करना है वो करें हम लोग का उची तुम आपजा में लिए करें लिए अपना केस लड़ी रहें तो इसी के संबन में बात हुआ है और यहां की जो में वह सफ़र रही है यहां पर काम जो है वह आज से ही वह स्टार्ट हो जाएगा और जो किसानों का जो दिमांड है वो दीम सर और कमिश्णी से तक इंचाय जाएगा और इनकी दिमांड कि दो हजार पंदर का जो ठो किया गया था जी कि आपको आजसे काम स्टार्ट का तो पाइलिंग का काम है वो सब्सक्राइब करने दिए जिसे फसल का शती नहीं हो और उचित मुआपजा जो हम लोग का मांग है उसके लिए सरकार से सब्सक्राइब करेंगे उनकी बात भी पल रही तो फिर हम लोग काम रोकेंगे अभी सर के बात पर की बढ़िया दिगारी से अब माल लिया जाए नुमंडल में हैं इनकी बात तो रखना एड्मिस्टेशन में हैं तो यह जब आस्वासन दे रहा हैं कि हम पैसा दिलाएंगे क हम इसने साथ से बेतिगत रूख से मिलेंगे से मिलेंगे तो इसलिए साथ दिन का समय दिया गया है कंपनी की मसींदी खड़ी है हम लोग की तो मंसा कंपनी को काम रोकने का है नहीं हम तो मुआपजा की मांग प्यारे हुए नहीं मिलेगा फिर साथ मादी नहीं परदर्शन होगा और उस दिन कोई बारता नहीं होगी और कोई बात नहीं होगा जब तक पैसे अकाउंट में आएंगा तब तक काम नहीं हो थेंक्यू स्थ